हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। और मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। अहोई अष्टमी है आज तो आप सभी लोगों को अहोई अस्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ दोस्तों। और अभी मैं अपने टेरेस पे आई हुई हूँ और दरअसल दीपावली है तो दीपावली के कारण काफ़ी जो है बिज़ी हैं, घर की भी साफ़ सफाई करनी है, कर रहे हैं, चल रही है। और इसीलिए मैं टेरेस पर जो है अभी साफ़ सफाई भी नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि समय नहीं है, अकेले ही सारा काम करना होता है, चाहे गार्डन का वर्क हो या नीचे घर का काम हो, तो अकेले करने के लिए बहुत समय की जो होती है हमेशा ही कमी होती है। और तो आज मैं थोड़ा सा आपसे अपना गार्डन भी शेयर कर रही हूँ और प्लस मैंने कल शाम को क्या काम किए हैं आज मैं वही भी आपसे शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से काम मैंने किए हैं। दोस्तों ये देखिए, ये टिकोमा है। टिकोमा के जो फूल होते हैं बहुत ही खूबसूरत होते हैं और ये एक permanentplant है, तो आप अगर इसे लगाना चाहते हैं तो आप इसे ज़रूर लगा सकते हैं अपने गार्डन में। सालों साल आपकी गार्डन में यूँ ही बना रहेगा ये प्लांट। यहाँ पे ये डेविल बैकबोन है फ्रेंड्स। और यहाँ तो आप देख ही रहे हैं जेट कलेक्शन है ये सारी मेरी, बहुत सारे मेरे पास जेट प्लांट हैं। ये वॉल में भी आप देख रहे हैं, बोतलों में लगाए हुए हैं। और ये देखिए हिमेलिया, हिमेलिया के फ्लावर बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं, ये देख सकते हैं। ये भी एक permanentplant है फ्रेंड्स। और ये देखिए फरकरिया तो बहुत ही बड़ा हो चुका है फ्रेंड्स, ये देखिए बहुत अच्छी ग्रोथ है इस प्लांट की, तो ये भी आप लगा सकते हैं। और ये एडीनियम है दोस्तों, और एडीनियम के फ्लावर तो बहुत ही खूबसूरत होते हैं और इसमें छोटी-छोटी अब शायद कलियां बन रही हैं, मेरे को लगता है इसमें फूल आएंगे। यहाँ पे ये सदाबहार है, ये ड्रेसिना है, ये मैं हमेशा ही आपसे शेयर करती हूँ ये वाला पोर्शन। ये देखिए ये फूलों की बहार सदाबहार की, और ये जो है सदाबहार बीज से तैयार हुआ है दोस्तों, ये वाला प्लांट मेरा, सॉरी। और ये भी देखिए बीजों से ही तैयार हुआ है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए दोस्तों ये भी सदाबहार है। और यहाँ पर ये रेन लिली है, रेन लिली में फूल आए हुए हैं वाइट कलर के, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं ये फूल यहाँ पर। और ये देखिए ये अलमंडा, अलमंडा में भी बहुत अच्छे फूल आ रहे हैं दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए बहुत खूबसूरत हैं, ढेरों फूल आ रहे हैं इसके अंदर अलमंडा में भी। तो ये प्लांट भी आप लगाइए, permanentplant है ये। और ये मेरा गुड़हल का प्लांट है फ्रेंड्स, यहाँ पे बीच में रखा हुआ है। और नागचंपा मेरी काफ़ी बड़ी हो गई है, ये देखिए आप यहाँ पे ये सारे रेन लिली है। और यहाँ पे आ, मेरा देखिए फ्रेंड्स, बेबी एडीनियम है, ये देखिए आप, यहाँ पर भी बेबी एडीनियम है और यहाँ पर ये सारे रखे हुए हैं मेरे प्लांट, स्नेक प्लांट है, ये देखिए, ये भी एक permanentplant है। ये देखिए फ्रेंड्स, गोल्डन हैच, यहाँ पर ये फूल अब थोड़े से वो हो गए हैं फ्रेंड्स, दो तीन दिन से निकले थे रेन लिली के। और ये देखिए यहाँ पर ये मॉसरोज अभी फूल आ रहे हैं इनमें, और ये मैक्सिन पिटोनिया है, ये पेंडेनेंस का प्लांट है। और यहाँ पर तो गुलदाउदी है फ्रेंड्स रखी हुई है, जिनमें अब सर्दियों में बहुत अच्छे फूल आएंगे। तो मैंने इनकी पिंचिंग भी कर दी थी फ्रेंड्स, ताकि और भी अच्छी ब्रांच इनमें बने और मुझे बहुत अधिक फूल देखने को भी इनमें मिले। तो यहाँ पर ये है। और जो कल मैंने शाम को काम किया है दोस्तों वो ये है, मैं अभी आपसे शेयर करती हूँ। यहाँ पे अवॉइड कीजिएगा दोस्तों, अभी थोड़ा सफाई करना है। बाकी ये बोगनविलिया है, बोगनविलिया में भी फ्लावर आ रहे हैं। ये हमारा गुड़हल है दोस्तों, इसकी भी मैंने प्रूनिंग कर दी थी, काफ़ी हार्ड प्रूनिंग। और जो मैंने कल काम किया है वो ये है दोस्तों कि ये देखिए, ये कल मैंने ग्रो बैग बनाए थे, आपसे वीडियो भी शेयर किया है इसका। तो ये मैंने मेथी इसमें लगाई है दोस्तों, और कल शाम को ही मैंने इनमें मेथी ग्रो की है। और कुछ ये देखिए दोस्तों, ये बेकार घर में पड़े हुए जो बैग होते हैं हमारे, इनमें जो सामान वगैरह आ जाता है, तो इसमें भी मैंने कल मेथी लगा कर गई हूँ। और इसमें भी देखिए फ्रेंड्स, इसमें भी मैंने ये इस तरीके से इसको ग्रो बैग की तरह बना के इसमें भी मैं मेथी लगाकर कल शाम को गई हूँ। और आप देख रहे हैं, अब दो तीन दिन में इनका रिज़ल्ट भी देखेंगे दोस्तों, कैसा रिज़ल्ट इनका रहता है। यहाँ पर भी मेथी लगा कर गई हूँ मैं, और मैं आपसे इनका रिज़ल्ट भी शेयर करूँगी फ्रेंड्स। तो ये थी आज की मेरी एक छोटी सी वीडियो कि अगर आप सर्दियों के आ, आ, ग्रीन सब्जी वाले प्लांट लगाना चाहते हैं, जैसे पालक, मेथी, हरा धनिया, तो अभी भी दोस्तों आप लगा सकते हैं। अभी बहुत अच्छा समय है। और फिर आपको आप मूली भी लगा सकते हैं दोस्तों। तो अभी मूली मुझे लगानी है, पालक भी ग्रो करना है, तो मेथी मैंने लगा दी है। तो ये थी फ्रेंड्स आज की मेरी एक छोटी सी वीडियो, और अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बाय फ्रेंड्स, हैप्पी gardening. ये है मेरा छोटा सा terracegarden, ये देखिए फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं अभी थोड़ा सा साफ़ सफाई नहीं हुई है। हैप्पी gardening फ्रेंड्स, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।